हेलो फ्रेंड, स्वागत है मेरे चैनल Soni ki Rasoi Recipe में। तो आज बनने वाला है घर में रखे सामान से नमकीन नाश्ता। तो चलिए बनाते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए पहले दो उबला हुआ आलू लेंगे। अब इसे ग्रेड कर लेंगे। तो हमने सारा आलू ग्रेड कर लिया है। अब लेंगे चार चम्मच चावल का आटा, एक चम्मच शिमला लाल मिर्च, थोड़ा हल्दी पाउडर, एक चम्मच आमचूर पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला। अब इसमें डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक। ये आधा चम्मच अजवाइन और मंगरेला है, इसको हाथ पर क्रश करके ही डालें। इसे ऐसे मिला लेंगे आटा की तरह। इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, पूरा आलू एकदम क्रश करके मिलाएंगे और थोड़ा तेल रख के इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। एकदम आटा जैसे लगाते हैं ना, उस तरह से ही इसको तैयार करना है। तो इस तरह से इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। एक बर्तन में हमने ऐसे कटोरी से दो कटोरी मैदा लिए हैं। आप चाहे तो आटा भी ले सकते हैं, आटा का भी बना सकते हैं। मैदा हमने पहले ही छान लिया है, तो आटा या मैदा कुछ भी ले तो पहले छान ले। अब हमने थोड़ा सा अजवाइन और मंगरेला लिए हैं, वो भी हाथों पर क्रश करके ही डालेंगे, ऐसे नहीं डालेंगे। हमने इसमें एक चम्मच नमक ऐड किए हैं। आप चाहे तो अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर सकते हैं। अब हमने इसमें रिफाइन ऐड किया है, पाँच छः चम्मच इसमें रिफाइन डाले हैं। आप चाहे तो अपने अनुसार थोड़ा ज़्यादा या कम डाल सकते हैं। आटा में इतना रिफाइन ज़रूरी है कि इसका मुट्ठी बंद करें ना तो ये बंधा जाना चाहिए। अब इसमें पानी डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के ही डो की तरह मिलाएंगे। डायरेक्ट एक बार पानी नहीं डालें ताकि डो जो है ना एकदम सॉफ्ट हो जाएगा तो वो भी अच्छा नहीं बनेगा नाश्ता। इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा ही पानी इसमें डालेंगे और स्टार्टिंग में थोड़ा टाइट ही डो लगाएंगे। धीरे-धीरे पानी डाल के इसको सॉफ्ट करेंगे। हमें ऐसा डो लगाना है कि आराम से बन सके, बिला सके।
इन आटों का पहले हम लोइया बना लेंगे। इस तरह से छोटा-छोटा बना लेंगे। आप चाहे तो बहुत बड़ा भी बना सकते हैं, अगर आपके पास बहुत बड़ा बेलने वाला अगर हो तो। एक लोइया हमने ले लिया है और इसे इस तरह से बेलेंगे और ध्यान से देखिए, अगर आप चाहे तो जितना हो सके उतना कम इसमें मैदा लगाएं, यानी आटा लगाएं। तो हम बीच में एक बार ही इसमें मैदा लगाए हैं, ज़्यादा मैदा लगाने की ज़रूरत नहीं है। हमने इतनी साइज़ की रोटी बनाई है, आप देखिए इतना साइज़ की ही बनाएं। इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, एकदम रोटी की तरह ही बनाना है। मैं दूसरा रोटी बना के दिखा रही हूँ आपको, जितना हो सके कम इसमें आटा लगाएं। तो मैं बस एक बार बीच में आटा लगाती हूँ इतना बेल लेने के बाद। तो ऐसे करके सारे आटे का इस तरह से रोटी बना लेना है। ये रोटियाँ चिपकती नहीं है, लेकिन अब आप चाहे तो अलग-अलग रख सकते हैं। अब ये आलू वाला डो है उसको ले लेंगे और जितना हमने पूरी बनाई है ना उसका आधा हिस्सा हम गोला बनाएंगे, काहे कि फालतू जो बच जाएगा तो किसी काम का नहीं रहता है, इसलिए हम उतना ही गोला बनाएंगे।
ऐसा कोई एक प्लास्टिक ले लेना है और इस पे जो आटा हमने लगाया है आलू वाला, वो आटा ले लेंगे। इस आटे को हम पहले पेड़ा की तरह बना लेंगे और थोड़ा सा चिपटा कर देंगे ताकि आगे बनाने में मुश्किल ना हो। अब इसमें थोड़ा सा आटा लगाएंगे और आटा लगाने के बाद जैसा कि आटा से ना क्या होगा कि चिपकेगा नहीं। अब एक और दूसरा प्लास्टिक लेंगे और इसके ऊपर से इसे ढक देंगे। अब इस आटा को हल्के हाथों से बेलेंगे, ज़्यादा दबाव इस पर नहीं देंगे। अब ऐसे पन्नी को ही घुमा घुमा के बेलेंगे। हमने जो पहले आटा की रोटी बनाई थी उसको पहले एक को रख देंगे, उस पर से जो चावल वाला जो आलू वाला बनाए हैं ना पूरी, उसको उस पर से रख देंगे। ऐसे ही हमें आलू वाला पूरी रखना है, नहीं तो आप डायरेक्ट उठाएंगे तो उठेगा नहीं, टूट जाएगा। हमें ऐसे हल्के हाथों से इस पर प्रेस कर देना है, उसके बाद इस पन्नी को हटा देना है। अब इस पर से हमें दूसरा रोटी रख देना है। अगर आपका रोटी थोड़ा छोटा पड़ रहा है तो इसको क्या करेंगे, ऐसे थोड़ा सा खींच के ना इसको कवर कर देंगे।
इस रोटी पे ऐसे प्रेस कर देना है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा आटा लगा लेंगे और हल्का बेलेंगे इसको। इसे ऐसा बेल के तैयार कर लेना है। आप चाहे तो चरकोट ही बेल सकते हैं। अब इसे किसी स्केल या चाकू से ऐसे करके कट लगा देना है। ऐसे करके साइड साइड से हम इसे बराबर कर लेंगे। अब इन सबको हम हटा लेंगे। आप चाहे तो इसे फिर बाद में इसको यूज कर सकते हैं, किसी शेप में इसे आप बना सकते हैं। अब ऐसे करके इसे शेप दे देंगे। ऐसे चरखुट चरखुट हमें पहले इसको कट कर लेंगे, बराबर ही कट करेंगे। चाहे अगर थोड़ा छोटा बड़ा भी होगा तो उसे कोई दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए अब इसको बनाते हैं, कैसे इसका डिज़ाइन बनेगा। तो ये दो कोना लेके ऐसे हमें चिपका देना है और इसको इस तरह से इस तरफ से चिपकाना है। देखिए कितना अच्छा डिज़ाइन, कितना अच्छा शेप बना है। तो चलिए अब दूसरा बनाते हैं। इसे ऐसे चिपका देना है और पीछे की साइड से हम दोनों कोना को पकड़ के और इसे ऐसे चिपका देंगे। और ध्यान रखिए कि पानी मत लगाइएगा, पानी लगाने से ना इसका जो डिज़ाइन है वो ख़राब हो जाएगा। अब चलिए दिखाते हैं थोड़ा बड़ा साइज में कैसा बनता है। ये छोटा साइज में बना है, ये थोड़ा बड़ा साइज में बना रहे हैं। तो इसको आप देख सकते हैं कि बड़ा साइज में कितना सुंदर बनता है। इसको और अच्छा दिखाने के लिए इसको थोड़ा ध्यान से बनाना होगा। इस तरह से ऐसे खींच देंगे ना तो बहुत ही अच्छा बनता है। तो चलिए इसे अब हम छानते हैं। तो ऐसे एक एक करके हम इसे डाल देंगे और इसे एक मिनट तक पलटेंगे नहीं, ताकि इसका शेप ख़राब ना हो। एक मिनट के बाद ही इसे पलटेंगे। तो देखिए ऐसे बना है ये नाश्ता। देखिए कितना अच्छा फूला फूला बना है और कितना अच्छा देखने में लगता है।
अब ये गोल्डन कलर का हो गया है तो समझिए अब ये कुक हो गया, तो इसको अब निकाल लेंगे।
तो ऐसे करके हमें सभी को निकाल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा बना है नाश्ता। आप किसी भी चटनी के साथ इस नाश्ते को सर्व कर सकते हैं।
ये हमने थोड़ा सा जो बड़ा साइज़ का बनाया है वो वाला ये नाश्ता है। इसे आप किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है।